हेलो दोस्तो इडियागर चैनल में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम एक दो नौमबर से 36 गर से जितने भी महतपूर करेंट आफेर बनते हैं उसके बारे में पूरे डीटेल से डिसकस करेंगे और हर कोस्टन से जूड़े important factor के बारे में वे बताऊंगा तो वीडियो को आप पूरा देहान से देखें आज का वीडियो का PDF हमारे टेलीगराम चैनल से जूड़ के प्राप्त कर सकते हैं टेली ग्राम का लिंक निचे डिस्क्रिप्शन में दे राखा हूँ तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं शत्तिजगर करें टाफेर का हमारा पहला कोस्टन हाल ही में मीनी जंगल सफारी कहां बनेगा तो इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा ए अंबिकापूर पिलखा पहाड को सफारी के रुप में विक्सित करने की दिसा में प्रयाज की जा रही है जिला पंचाय सदर से आदेश्वर सरण सीह देवनी जनवरी माह में समंध में वन विभाग के साथ चर्चा कर कारियों जिना बनाई थी कुरोना के कारण इस पर कुछ विराम लगा किन्तु अब इस सीग रही वन विभाग कारिय करेगा प्रथम कारियों में पिलखा पहाड के चारो और रेशिंग का कारिय एवां जल सर अक्षड को लेकर आवस्यक पहल होगी जिससे आप इमेज में देख सकते हैं ये मीनी जंगल सफारी जनवरों को यहां कर लाकर पहाड में प्रियट नेवर में शोड़ा जाएगा ये कहाँ पनेगा अंबिकापूर में बनेगा अब अंबिकापूर किस जिले से संबंदिर है तो सरगूजा से अब सरगूजा की बात आई है तो सरगूजा के बारे में कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट देखते हैं जोश्तों सरगूजा की स्थापना 1948 मुख्याला है अंबिकापूर अंबिकापूर किस नदि के किनारे बसा है तो रिहन नदी के किनारे बसा है सरगुजन रिहन नदी को सरगुजा की जीवन रेखा काते हैं यहीं मुख्य चट्टान गुडवाना क्रम डखकन ट्रे मुख्य खनीच कोईला भंडारन छेत्र लखनपूर सेदू सितापूर बिर्जुपूर यह सब कहां है तो सरगुजा जिले में इस्थित है बकसाइट भंडारन छेत्र मैंपाड, कारदे सेरा, पटरिया, साथ पहाड़ी वाला छेत्र कहां है तो सरगुजा में इस्थित है धरिमा हवाई पट्टी, अमरिकापूर, खेरवार, कोंकू, पारही, कुडिया, सायता यह सब जन जाती कहां है तो सरगुजा में है अध्योगिक छेत्र नैनपूर, गिरिवर गंच, गंगा खुर्द, मान नदी, 155 उदगम मैंपाड, सरभंजा जल प्रपाद, महाननदी, अफात अंत्र का भाग है, रिहन नदी, 145 किलोमीटर उदगम, छूरी, मतिरंगा, पहाडी, शोन गंगा, अफात अंत्र का भाग है सिचाई परियोजना, सियामगुन गोट्टा परियोजना, सरगूजा जिले में इस्तित है, एतिहासिक परियाटन, पूरतात्विक एतिहासिक छेत्र परियाटन, छेत्र मैंट, पाठ चतिस गड़ का सिमला, 152 मीटर उचा यहां, 1962 में 32 सरे रथियों को बसाया गया थै, तक जोगी मारा गुफा रामगड की पहाड़ी कहां है, तो सरगूजा में इस्तित है, जोगी मारा गुफा मौर्य कालिन साक्षा की गंती अनुसार कालिदास मेक दूद की रचना, रामगड की पहाड़ी सत्पूडा परवत शिंकला कहां है, तो 36 गड़ में है, 36 गड़ के देशी रियासतों में से एक रियासत है सर्गुजा अप्रेल 2008 को सर्गुजा शंभाग का निर्माट जिसके अंतरगत कोरिया सुरजपूर सर्गुजा बलरामपूर जसपूर आदि आते हैं 36 गड़ के प्रथम प्लाश्टिक सडग अंभीकापूर में इस्तित है या बनाए ग रखिये एक्जाम में ऐसे कोश्टन पूछे जाते हैं तो चलिए नेश्ट कोश्टन की और बढ़ते हैं 36 गड़ करिंटा फेर का हमारा नेश्ट कोश्टन हाल ही में अब दूसरा नाग लोग के नाम से जाना जाएगा तो इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा बी कुर्बा जीले को कोश्टन के स्वस्टी करना देखते हैं जस्पूर में सरपोक की संख्या अधिक है इसलिए इसे 36 गड़ कर नाग लोग कहा जाता है अब उर्जा राजदानी कुर्बा को नाग लोग से तपलिप्द होने लगा है या संबोधित किया जाएगा बारिस के सिजन में पूरे चार महा तक साप निकलने की खत्रे आती रही है इसके साथ ही सरपदंत की घटनाओं में में साप रिद्धी हुई है बारिस के सिजन में सरपदंत में 20 से 25 मौत होती है अब वहां बढ़कर दुगुनी हो गई है इस बार जिले भर में इस साल करीब 50 लोगों की मौत साप काटने की वज़े से हो चुकी है यहां आकड़े साल धर में बढ़ते जा रही है जिससे आप इमेज में देख सकते ही यह बहुत भी सहला साप है दोस्तों इसके काटने से 50 लोगों की बहुत हो गई है और हर साल इसकी आकड़ा बढ़ती जा रही है प्रथम नाक लोगों का कहा जाता है जस्पूर को लेकिन अब उर्जा राजदानी कॉर्बा को दुसरा नाक लोग के नाम से जाना जाएगा अब कॉर्बा की बात आई है तो कॉर्बा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फेक्ट देखते हैं कॉर्बा की स्थापना 1908 में मुख्याला है कॉर्बा मातरित जिला बिलाजपूर बिलाजपूर से अलग करके कॉर्बा को बनाया गया कुर्बा हजदुननदी के किनारे बसा है उद्गम, कुरिया, जिला, रामगर, केमूर पहाड, मुक्के, चटान, गोड़वाना, क्रम, चटान, धक्कान, ट्रैप, मुक्के कनीच, कोईला, भंडारन चेत, में कुष्मुंडा, ग्योरा, दिपका से प्राप्ते किया जाता है इत्यादी है, ये सब कहां है, तो कुर्बा जिले में स्थित है, मुक्के जन जाती कुर्बा कवार, उद्योग, एंटी पीसी कुर्बा, उन्नी सो, त्रासी, विद्धुत उत्पादान, 26 मेगावाट, कितना है, 26 मेगावाट, बालको कुर्बा 2001 में सेवक्तो उपकरण, इस्टरलाइट कमपणी स्थापना, 1965 उत्पादान, 1975 से प्रारम्ध किया गया है, स्याम्ब प्रशाद मुखरजी ताप विद्धुत ग्रिह केंद्र, पूरु में 500 मेगावाट विद्धुत उत्पादान चमता, 500 मेगावाट, प्रियोजिना इस्थापना, 1966 इतना, 1964 उत्पादान, माचा टोली कुर्बा चमता, 120 मेगावाट, मिसेस, पहली महिला सांसत मिनी माता के नाम पर प्रियोजिना का नामकरण मिनी बांद, प्रियोजिना प्रदेश का सब से उच्छा बांद, 87 मिटर, तुमार 36 गड का, कल्चूरियों की प्रथम राजधानी, पाली, बाणवानसी, सासकों की राजधानी, प्राचिन, स्यू मंदिर, जलाल देव, प्रथम, जिडरोद्धार करवाए गया, चुरी को सगाई, कल्चूरि, सासक, बहेंद्र प्रथमाद की राजधानी, चैतुर गर, 36 गर का कस्मीर कहा जाता है, कलिंगराज द्वारा, महिसा सुर मर्दानी माता मामाया मंदिर कहां इस्तित है कुर्बा में इस्तित है लाफा गड़, 36 गड़ का चित्तोड कहा जाता है कुद्रमाल, कबिर पंथियों की पवित्रिस्थल, मुक्त, मरी सहब द्वारा इस्थापित किया गया है ये सब कहां है तो कुर्बा में ही इस कोश्चन से इतना important factor को आप याद रखे एक्जाम में ऐसे कोश्चन चरूर पुछी जाते है चलिए निश्ट कोश्चन के और बढ़ते है हाले में प्रसिद्ध एतिहासिक मेला मामा माजा मंदिर के जीले में से संबादित है तो इसका correct answer हो जाएगा C महा समुन में होने वाला मेला कोश्चन के सपश्च्टी करण देखते है कोरोना वाइरास चलते महा समुन जिने में बचना बहुर पूल छेत्र में सुपरसिद्ध और एतिहासिक मेला मामा भांचा इस बार मेला का आयोजन नहीं किया जाएगा गौर तलाब से यहां मिला केवल शुबिस गंटे में ही लगता है जिसे शामिल होने पर दूर दूर से लोग बड़ी संख्या में आते हैं जिस जगा ही मिला लगता है उस जगा को प्राचिन काल में रिष्षियों, और तपो भूमी कहते हैं जहां आज भी रिष्षियों के पुछशे उसे मौज़ूद है यहीं मिला कहा लगता है 24 गंटे का तो महसमुन में लगते हैं महसमुन की बात आही है तो महसमुन को बारे में और गुप्त वंसी सासक समुद्र ने इस चेत्र में कई महिनों तक निवास किया था जिसके काराणिस का नाम महा समुद्र पड़ा, मुक्य जनजाती, भरता, सौता, अध्यगे के चेत्र, बिरकोनी, गोडानी, फरसी, पत्थर के नाम से प्रशित दाय, दान की पहाडी, प्र बहुरी वहन की राज़्धानी, लच्पण मंदिर सात्वी सतापदी में निर्माड प्रारंब, वासंता देवी, पाडववंसी द्वारक करवाए गया, सासक्स, हर्श गुप्त की पत्नी, जिसके वस्तुकाल कभी इशान थे, निर्माड पूर, महस्युर गुप्त, बार भारत में लालीटों से निर्मीत पहला मंदिर था, चत्तिसगड में लालीटों की, लालीटों से मंदिर का निर्माड की प्रथा प्रारंब की गई, सात्वाहिक भी, विहार, आनंद, कुटी विहार, 649 इस्वी हिंसांग सिर्पूर आये थे, तब इसका निर्माड किया गय खलारी, प्राचिन, खालवा वाटिका, राइपूर कल्चुरी, लहुरी सासों की राजधानी, महवारत कालिंग इस्थाल, लच्मण ग्रीही में साक्ष, बाग बहरा, चंडी माता मंदिर, भालू फल गरहण करने के लिए यहां आते हैं। तुर्टुरिया आस्राम वालविकी आस्राम लोकुस का जन्मिस्थाल, कहां हैं तो महा समुन में इस्थिर हैं। पर करेंट आफेर का हमारा नेश्ट कोस्टन हाल ही में सिल्बरेटी एडविकेट से सम्मानित किया गया। इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा। बी, अनुष शर्मा को कोस्टन के स्पश्टिकरन देखते हैं। अनुष शर्मा को यूनिश्थ ने सिल्बरेटी एडविकेट के रूप में चेनित किया। अनुष यूनिश्थ पहले सिल्बरेटी एडविकेट अब स्वास्त्रपोसर स्वक्षा ता सिक्षा और बच्चों के सरक्षान को बढ़ावाद देने और राज्य में जागरुकता पैदा करने के लिए यूनिश्थ का साथ देंगे। अनुष ने कहा कि राज्य में सिल्बरेटी एडविकेट के रूप में यूनिश्थ के साथ जूड़कर बहत खोस हो। मेरा दिड़ विश्वास है कि हर बच्चा जीवन में एक बहत सुर्वात और हगदार है। कोई भी बच्चा को पोसित ना हो और ना ही रोके जाने यूग्य बिमारियों से बच्चों की मृत्ति हो। उन्होंने कहा कि यूनिश्थ के साथ जोड़कर हर बच्चे का सयोग करना चाहते हैं। अब इमेज में देख सकते हैं। यह हैं अनुष सर्मौ। अभी नेत्री लोक प्रिय बदमसरी से इसको सम्मानित किया गया है। यूनिश्थ के साथ। ठीक है। तो इस कोश्थ इतना इंपोर्टेंट फेक्टर को आप याद रखिए। चलिए नेश्थ कोश्थन के वर बढ़ते हैं। हाल ही में नीली जील कहां मिले हैं। इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा। कोर्बा जीले में। कोश्थन के स्वश्थिक रण देखते हैं। मारा टूरिस्ट अपके रूप में विक्सित। जीले में प्रसिद्ध प्रियट ने इस्थल सतरंगा का राज्जी स्थापना दिवस। मतलब इसका स्थापना एक नमंबर को किया गया हलो कारपड। गहरी नीली जील और दूपे को सुंदर वादियों के रूप में इसे जाना जाता है। पक्षियों के सुंदर द्रिश्य के बीच धक्षिड भारतिया सिकारे का अनुभव करते नौका विहार के लिए सेनानी पाले ही सतरंगा की उराकर्सित हो। चुट्टियों बिताने की योजना बनाने में जुट चुके हैं वाटर रिस्पोट एडवेंचर का सौक रखने वाले परेटना को कुई पसंद में अनुभव सतिरंगा को राश्टिया इस्तर में परेटन इस्तर के रूप में विक्सित किया जाना किया गया है। जिससे आप इमेज में देख सकते हैं। ये कहा हैं तो कॉर्बा जिले में इस्तित है। और कॉर्बा जिले के बारे में में बस्टो कोश्चम में डिसकस कर चुका हूँ। तो इसके बारे में और डिसकस नहीं करेंगे। तो ये वीडियो आपनों को कैसा लगा दोस्तों कमेंट बाक्स में जरूर बताना यदि मेरे इस वीडियो से आपको helpful मिला हूँ तब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक, सेयर, कमेंट थैंक्स पर वाचिंग, इंडिया गड़ा